Hello everyone, welcome to Ascent GATE Academy. तो आप जैसे देख पा रहे हैं डीआरडीओ के आरएससी डिपार्टमेंट के लिए GATE के थ्रू वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है। 181 वैकेंसी है GATE के थ्रू। तो आपका अगर आपके पास GATE क्वालिफिकेशन है तो आप इसके लिए अप्लाई बिल्कुल कर सकते हैं। आरएससी डिपार्टमेंट में रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में साइंटिस्ट की है, जो ग्रेजुएशन किया है, जिन्होंने इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया है, मतलब बीई बी टेक किया है, और जिन्होंने साइंस में पोस्ट ग्रेजुएशन जैसे कि एमएससी फिजिक्स है, एमएससी केमिस्ट्री हो गया, वो किया है, वो कर सकते हैं। साइंस साइंटिस्ट बी की पोस्ट है, लेवल टेन सेवन सीपीसी मिलेगा आपको छप्पन छप्पन हज़ार एक सौ, वही होता है लेवल सेवन, ठीक, लेवल टेन, ठीक है, सेवन सीपीसी। साइंटिस्ट की वैकेंसी है तो आपको उसके लिए अप्लाई करना होगा GATE के थ्रू, ठीक है। तो GATE का क्या क्वालिफिकेशन मांगा है वो देखते हैं अभी के लिए, ठीक है। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज दी हुए अलग अलग ब्रांचेस के लिए, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग Mechanical हो गया, Mechanical के लिए टोटल 44 वैकेंसी है, अनरिजर्व की सत्रह सत्रह है, ईडब्ल्यूएस की पाँच, बारह ओबीसी, एससी एसटी की दस, ठीक है। आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में, ठीक है। आ, कोई भी यूनिवर्सिटी या इक्विवेलेंट डिग्री होनी चाहिए, वैलिड GATE स्कोर होना नेसेसरी है, ठीक है। Mechanical में कौन सी ब्रांचेस होगी वो भी एनेक्सर टू में, एनेक्सर ए में बताया, वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। बाकी computer science, electrical engineering, material science, metallurgical के लिए, physics, chemistry, chemical engineering, aerospace, mathematics, civil engineering के लिए भी पोस्ट है। सभी में GATE क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अच्छा, अगर आप फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर में है और अगर आपका रिजल्ट इकतीस अगस्त 2023 से पहले आना है तो आप एप्लीकेशन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर उसके पहले उसके बाद आना है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। सी G P A six point seven five होना चाहिए टेन और या सिक्सटी परसेंट के ऊपर होना चाहिए, फर्स्ट क्लास होना चाहिए, ठीक है। एज लिमिट दी हुई है, अनरिजर्व की ट्वेंटी एट ईयर्स है, ओबीसी की थर्टी वन है, एस सी एस टी की तैंतीस है। अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स है तो आपको दस साल का रिलैक्सेशन मिलेगा अनरिजर्व के बिहाफ पे, ठीक है। एक सर्विसमैन के लिए भी ये रूल्स है, ठीक है। ओनली इंडियन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कहाँ अप्लाई करना है तो R S C dot G O V dot in पे। ये सभी और इसकी जो नेसेसरी डिटेल्स थी। अच्छा, आपको आपका जो GATE स्कोर होगा, GATE स्कोर पे कट ऑफ तय होगा, मार्क्स या रैंक पे नहीं होगा। तो आपको क्या अपलोड करना है, आपका GATE score. GATE score as per norm of short listing specification advertisement. अगर GATE स्कोर को संभाल के आपको फिल करना है, ठीक है।
सारे डॉक्यूमेंट्स तो आपको पता ही होगा, फोटो, सिग्नेचर, सर्टिफिकेट, वो सब वो तो हो जाता है। Valid valid GATE score, GATE score card upload करना है आपको, वो भी पता है। अच्छा, पेमेंट कितनी लेनी है फीस, तो सौ रुपये है जनरल, EWS और OBC वालों के लिए, SC, ST, PW और वुमेन कैंडिडेट्स को रिलैक्सेशन दे दिया गया है फीस में से। स्क्रीनिंग और शॉर्ट लिस्टिंग कैसे होगी, तो GATE स्कोर पे से GATE स्कोर होगा, पहले आपको GATE स्कोर आएगा, GATE स्कोर का पे कट ऑफ आएगा, कट ऑफ पे से आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और पर्सनल इंटरव्यू में से आपको फाइनल सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो वन जेम टेन का रेशियो है, subject to their availability of order discipline wise, ठीक है, डिसिप्लिन वाइज मेरिट लिस्ट बनेगा, वो तो सब वैसे ही जानकारी है, ठीक है। तो वन जेम टेन के रेशियो, मतलब Mechanical में अगर 44 वैकेंसी है तो 440 लोगों को बुलाएंगे। मतलब आपका GATE स्कोर मान लो 600 के ऊपर है ना GATE स्कोर, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो, आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। ये दूसरी बार है इस साल में, अगर GATE 2023 का आपको आपने एग्जाम दिया है, अगर आपका 600 के ऊपर GATE स्कोर है तो इस फॉर्म को बिल्कुल फिल कीजिए। बहुत अच्छी पोस्ट है, साइंटिस्ट की पोस्ट है, मतलब अच्छी ही होगी, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर, GATE स्कोर और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू, दिल्ली और कहीं जगह जहां आरएसी डिसाइड करेगा वहां पे होगा, ठीक है। अच्छा, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होगा फाइनल सिलेक्शन के लिए, 80% वेटेज होगा GATE के स्कोर का, मतलब GATE के थ्रू 80%, अगर आपको आपका GATE स्कोर बहुत अच्छा है तो 80% आपको चांस है कि सिलेक्शन हो जाए। पर्सनल इंटरव्यू का वेटेज 20% होगा, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन में अगर आपके अब, अब अच्छा ऐसा भी नहीं है कि GATE स्कोर GATE स्कोर अच्छा है और पर्सनल इंटरव्यू अच्छा नहीं गया। इंटरव्यू में अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से है तो आपको मिनिमम सेवेंटी परसेंट आप स्कोर करना होगा। देखो qualifying marks seventy percent and sixty percent for reserve candidates in personal interview. मतलब अगर आपका GATE स्कोर बहुत अच्छा है, मान लो 800 के ऊपर है GATE स्कोर, बट आपका इंटरव्यू अच्छा नहीं गया तो आपको फाइनल सिलेक्शन में नहीं गिना जाएगा, ठीक है। बाकी सारी डिटेल्स वही है जो आपको एक बार पढ़ लेना, नोटिफिकेशन में डाल दूंगा Telegram पे। जब से फॉर्म स्टार्ट होगा उसके 21 दिन बाद ये फॉर्म फॉर्म क्लोज हो जाएगा, ठीक है। आरएसी की वेबसाइट है तो आरएसी की वेबसाइट पर आप विजिट कर लीजिएगा, जब से फॉर्म हो जाए उसके 21 डेज का आपको टाइम दिया गया है, ठीक है। बाकी सब वही है, ओबीसी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है वगैरह वगैरह, ठीक है। आ, बाकी इस जानकारी में और कुछ नहीं है। अगर आपका GATE है, ठीक है। Mechanical मैकेनिक अगर अच्छा अब ये बात कर ले Mechanical के लिए कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल है। Mechanical, automation, production, mechatronics, aerospace minor में है, ऑटोमोबाइल, ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग है, स्पेशलाइज ऑटोमोटिव है, सीएस है, मैन्युफैक्चरिंग है, डिज़ाइन है, डिज़ाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग है, एनर्जी है, specialisation energy, smart production, material science और नैनो टेक्नोलॉजी है, सैंडविच, वेल्डिंग टेक्नोलॉजी और अदर रेलिवेंट ब्रांचेस मतलब प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल भी यहाँ पे एलिजिबल है, ठीक है। जो Mechanical से रेलिवेंट है, Mechanical मेन डिसिप्लिन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको इसका फॉर्म भर सकते हैं। ये साइंटिस्ट की पोस्ट है और कुछ इसमें बताने के लिए है नहीं, तो जल्दी से फॉर्म भर दीजिए। GATE का स्कोर अगर आपके पास है, अच्छा GATE है, अगर आपका GATE अच्छा गया है तो इसलिए साइंटिस्ट बनने का बहुत अच्छा मौका है। डीआरडीओ का है, आरएसी डिपार्टमेंट है। आरएसी डिपार्टमेंट जनरली वैकेंसी बहुत कम होती है, आरएसी में बहुत कम होती है वैकेंसी, ठीक है। और अगर आपको इसके इंटरव्यू रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि अगर आपको कौन सा टॉपिक पे इंटरव्यू रिलेटेड वीडियो चाहिए। अगर आपको आरएसी उसके इंटरव्यू रिलेटेड वीडियो चाहिए, क्योंकि यहाँ पे अगर देखो आरएसी के रिक्रूटमेंट है तो जाहिर सी बात है रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग आपका स्ट्रांग होना चाहिए। तो कुछ ऐसे कंसेप्ट अगर आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए Ascent GATE Academy के चैनल पे, और हम ट्राई करेंगे कि आपका वीडियोस उस पर डाल दें, ठीक है।